Welcome my dear student, आपका स्वागत है।
Question two of exercise 13.2, इसमें क्या है, simplify and express each of the following in exponential form. निम्नलिखित में से प्रत्येक को सरल करके घातांकीय रूप में व्यक्त करना है, सरल करना है। देखिए यहाँ पर इसको सरल कर, सरल करेंगे तो पहले इसको हम, ये 32 है और ये 4 है, इसको हम exponential फॉर्म्स में बना सकते हैं। इसको काट देते हैं हम आपस में, क्या इसको काट देते हैं। देखिए 4 और 32 को काटेंगे तो कितना आएगा, 8, 8 4 जा 32, ये 8 हो गया। और 8 जो है इसका हम फैक्टराइजेशन करेंगे, गुणनखंड करेंगे तो क्या होगा, 8 का गुणनखंड करेंगे तो 2 से 4 हो गया, 2 से 2 हो गया, 2 इंटू टू इंटू टू यानी 2 पावर 3 हो गया ये, ठीक है। तो ये 8 को की जगह हम लिख देंगे 2 पावर 3। अब ये देखिए 2 पावर 3 से 2 पावर 3 कट जाएगा। अब आपके पास कितना बचा, 3 पावर 4 अपॉन 3। अब क्योंकि ये 3 है, एक 3 से इस 3 को डिवाइड करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, इसको काटेंगे तो कितना हो जाएगा, 3 पावर 3, एक पावर इसमें से कट जाएगा, या मतलब इसमें ऐसा कर सकते हैं 3 पावर 4, क्योंकि ये डिवीजन है इसलिए माइनस 3 पावर 1, ठीक है। मतलब ये जो है तो ये हो गया 3 पावर 3। दूसरे शब्दों में आप कहिए कि 3 power 4 divide by 3 power 1, ठीक है। जब डिवीजन का मैटर होता है तो माइनस हो जाता है, तो 3 power 4 minus 1 equal to 3 power 3, ठीक है। ये इसका आंसर हो गया। यहाँ पर देखिए पहले आप इसको 3 पावर 2 को 3 से पावर का पावर करना है तो मल्टीप्लाई करेंगे, यानी 5 पावर 2 इंटू 3, ठीक है। तो ये क्या हो जाएगा आपका, बाकी वही रहेगा 5 8 पावर 4, ठीक है, और ये divide by 5 power 7, okay. अब देखिए 5 power 3 2 multiply by 3 तो 6, 5 पावर 6 हो गया, इंटू 5 पावर 4 हो गया, और डिवाइड बाई 5 पावर 7। अब देखिए दोनों का बेस एक है, इसीलिए मल्टीप्लिकेशन में प्लस हो जाएगा ये, तो 5 तो बेस रहेगा और ये 6 प्लस 4 हो जाएगा, ठीक है, और डिवाइड वाला वही रहेगा। अब ये इसको सरल करेंगे तो 5 प्लस 5 का पावर कितना हो गया, 6 और 4 10, इसको डिवाइड कीजिए 5 7। अब यहाँ क्या है, दोनों का बेस सेम है और ये डिवाइड करना है तो माइनस हो जाएगा, यानी 5 10 माइनस 7, तो कितना हो जाएगा 5 पावर 3। क्लियर, ये इसका आंसर हो गया।
अभी देखिए पा-, पार्ट थ्री में 25 power 4 divide by 5 power 3। Part 3 में 25 घात 4 पावर 4 डिवाइड बाई 5 पावर 3। देखिए इसमें बेस अलग अलग है, पहले अपन को बेस सेम करना है, तो हम 25 पावर 4 को ऐसे भी ले सकते हैं 5 इंटू 5 पावर 4, ठीक है, 5 इंटू 5 25 हो गया पावर 4। और 5 इंटू 5 का मतलब ये ऐसे भी लिख सकते हैं कि 5 स्क्वायर पावर 4, ऐसे भी लिख सकते हैं। और जब पावर का पावर करना हो तो हमको पता है कि पावर का पावर करेंगे तो गुणा करेंगे 2 इंटू 4, और ये भाग वाला ये रहेगा ही रहेगा, इसको मत भूलना, 5 पावर 3। अब ये कितना हो गया, 5 पावर 8 हो गया डिवाइड बाई 5 पावर 3। अब आपके बेस सेम हो गए दोनों के, जब बेस सेम हो जाते हैं और डिवीजन होता है तो पावर्स को माइनस कर देते हैं, यानी 5 पावर 8 माइनस 3, तो क्या हो जाएगा 5 पावर 5, ये आपका आंसर हो जाएगा। पार्ट 4 यहाँ पे क्या 3 multiply by 7 square into 11 power 8 upon 21 multiply by 11 power 3। देखिए यहाँ पर पहले इसको हम सिंपल कर लेते हैं कि 3 को 21 से काट देते हैं तो 7 हो गया, ठीक है, ये दोनों कट गए आपस में। अब देखिए 7 power 2 into 11 power 8 divide by 7 into 11 power 3। हमको पता है जब डिवीजन करते हैं, यानी इसमें इसका डिवीजन कर देते हैं अपन, 7 स्क्वायर को 7 से डिवीजन कर दिया तो क्या होगा, बेस सेम है, आप ऐसे कर दीजिए कि 7 स्क्वायर को 7 से डिवाइड करना है तो बेस 7 ही हुआ, और ये क्या हो जाएगा, माइनस हो जाता है, इसमें 7 2 है ये और ये इसका 1 है, ठीक है, इसका पावर 2 है, इसका पावर 1 है, तो 7 पावर 2 माइनस 1 हो जाएगा ये, ठीक है। और उसके बाद में हम 11 पावर, पावर 11 8, 11 पावर 8 को 11 पावर 3 से डिवाइड करेंगे तो क्योंकि डिवीजन कर रहे हैं बेस 11 ही है, इसलिए हो जाएगा 8 माइनस 3, तो ये कितना होगा 7 हो जाएगा, ये 1 हो जाएगा नहीं ये, तो 7 1 इंटू 11 पावर 5, या हम कह सकते हैं कि 7 मल्टीप्लाई बाई 11 पावर 5, ये इसका आंसर हो जाएगा, करेक्ट। यहाँ पर देखिए क्या है, ये 4 है, ये 7 है और ये 3 है, तो ये थ्री फोर को मल्टीप्लाई करना है थ्री पावर थ्री से। जब मल्टीप्लाई करते हैं तो क्या होगा, बेस सेम है, ये ये ऊपर तो थ्री सेवन रहेगा, नीचे क्या होगा, बेस सेम है, मल्टीप्लाई करेंगे तो ये क्या होगा, प्लस हो जाते हैं। तो ये क्या हो जाएगा, थ्री पावर फोर प्लस थ्री, ऊपर पावर सेवन है तो three power seven divide by three power, ये चार और तीन सेवन, ठीक है, three power seven divide by three power seven, या हम कह सकते हैं इसको काट देंगे तो क्या हो जाएगा, वन हो जाएगा। इसके इसका भाग देंगे तो ये जीरो पावर हो जाएगा, सेवन और सेवन से माइनस कर देंगे ना, मतलब ये ये थ्री सेवन है, इसको डिवीजन करना है, डिवीजन करेंगे तो माइनस करेंगे, बेस सेम है थ्री थ्री है, तो यहाँ क्या हो जाएगा सेवन माइनस सेवन या three power zero, three power zero या वन, इन दोनों में से कोई भी आंसर लगाइए, जहाँ पर भी जीरो आता है एक्सपोनेंट में उसका रिजल्ट वन होता है। अब देखिए पार्ट सिक्स में हमने अभी पढ़ा था कि जिस पे भी पावर एक्सपोनेंट जीरो होता है यानी पावर जीरो होता है उसका वैल्यू होता है वन, तो ये टू जीरो है तो वन, इसका भी वन होगा और इसका भी वन होगा, ठीक है। ये कोई भी चाहे बेस कोई भी हो, तो ये तीनों का टोटल कितना हो जाएगा थ्री, तो इसका आंसर हो गया थ्री। क्वेश्चन टू का पार्ट सेवन, टू जीरो यानी वन हो गया, जहां भी एक्सपोनेंट जीरो आएगा वहां वन हो जाएगा, तीनों में जीरो जीरो है इसलिए वन हो गया, वन को वन से फिर वन से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन हो गया, इसका आंसर हो गया। यहाँ पर क्या है थ्री जीरो मतलब वन प्लस फिर वन मल्टीप्लाई बाई फिर वन, तो वन और वन कितना हो गया टू इंटू वन यानी आंसर टू हो गया, करेक्ट। यहाँ पर क्या है अब देखिए two power eight into a power five और three power three four power three into a power three. तो देखिए यहाँ पर क्या है कि टू पावर एट को फोर पावर थ्री से डिवाइड कर दीजिए और फाइव पावर ए पावर फाइव को ए पावर थ्री से डिवाइड कर दे। अब क्योंकि यहाँ पर बेस अलग अलग है तो पहले सेम बेस बनाइए। सेम बेस बनाने के लिए क्या करेंगे कि आप इसको फोर पावर थ्री है इसको टू का पावर बनाइए, फोर इंटू फोर इंटू फोर, या यूँ कह दीजिए two into two into two into two, ठीक है। ये दो बाई दो गुणा दो, दो गुणा दो और दो गुणा दो, ये तो ये हो गया आपके Two into two, two into two into two, तो ये कितना हो गया, one two three four five six, तो टू का पावर सिक्स हो गया ये। तो ऊपर कितना है, टू का पावर एट है, तो ये फोर का पावर थ्री या टू का पावर सिक्स एक ही बात है। अब क्योंकि ये डिवाइड करना है हमको आपस में, तो क्या करेंगे डिवीजन करने के लिए, जब बेस सेम है यानी टू पावर एट को डिवाइड करना है टू पावर सिक्स से, डिवीजन में जब सेम बेस होता है तो माइनस हो जाता है, यानी टू का हो जाएगा एट माइनस सिक्स, यानी टू पावर टू, ठीक है, इसका तो टू पावर टू हो गया ये। और यहाँ क्या हो जाएगा, ये ए का पावर पाँच है और ए का पावर तीन है, तो इसको डिवीजन करना है, तो ए का पावर पाँच माइनस तीन यानी ए का पावर दो, तो two power two into A power two. अब क्योंकि ये ऊपर के दोनों हैं, एक्सपोनेंट सेम है और बेस अलग अलग हैं, तो इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, यानी टू ए हो जाएगा ये, टू ए पावर टू, ठीक है, ये एक्सपोनेंट टू है, सेम है, तो टू ए पावर टू, ये इसका आंसर हो जाएगा। Clear. Next part ten of question two, इसमें देखिए पहले इसको हल कर लीजिए आप, ए का पावर पाँच और ए का पावर तीन, यानी जब डिवीजन करते हैं तो क्या करते हैं, यानी कि ए का पावर पाँच डिवाइड बाई ए का पावर तीन, डिवीजन के मामले में क्या होता है, माइनस कर देते हैं, सेम बेस है तो फाइव माइनस थ्री यानी ए का पावर टू हो गया ये इसका। इसके बाद आपको इसको ले लीजिए ए का पावर एट, अब दोनों में बेस एक है, सेम बेस है, इसलिए ए का पावर मल्टीप्लाई हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है, दोनों का बेस सेम है इसलिए ए का पावर प्लस हो गया टू प्लस एट यानी एट पावर टेन, ये इसका आंसर हो गया। यहाँ पर क्या है देखिए, पावर फाइव, फोर का फाइव पावर फाइव और फोर का पावर फाइव, तो ये तो कट गया, ठीक है। अब रहा आपका ए का पावर एट और बी का पावर थ्री, इसको मल्टीप्लाई करना, यहाँ लिखिए आप ए का पावर एट इंटू बी का पावर थ्री, ठीक है, और नीचे लिखिए आप ए का पावर फाइव इंटू बी का पावर टू। अब देखिए इसको इसे डिवाइड करना है, ए का पावर, ये सेम बेस है ए और ए दोनों का सेम बेस है, तो ए का पावर फाइव एट, एट माइनस फाइव यानी ए पावर एट माइनस फाइव, ठीक है। और इधर क्या हो जाएगा, बी थ्री में से बी टू डिवाइड करना, तो बी का पावर थ्री माइनस, क्लियर, तो यहाँ क्या हो जाएगा, ए का हो जाएगा थ्री इंटू बी का हो जाएगा थ्री माइनस टू यानी वन, टू, या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं कि ए क्यूब बी। देखिए पार्ट ट्वेल्व है, इसमें क्या है, टू का पावर थ्री इंटू टू, यानी टू का पावर वन, ठीक है, और उसका दोनों का होल स्क्वायर करना है। तो टू का पावर थ्री और को मल्टीप्लाई करना तो बेस सेम हो गया। जब सेम बेस है तो क्या करेंगे हम, प्लस कर देते हैं मल्टीप्लिकेशन में। अगर ये डिवीजन होता है तो माइनस करते हैं, मल्टीप्लाई होता है तो प्लस कर देते हैं। तो टू का हो गया थ्री प्लस वन, ठीक है, और ये होल पावर स्क्वायर, तो टू का पावर फोर और उसका पावर टू, यानी पावर का पावर, तो टू का पावर एट हो गया, मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, टू का पावर फोर इंटू टू या टू का पावर एट, ये आपका आंसर हो गया। Correct. I think you have understood all the questions properly.
Thank you my dear student. Please like and subscribe.